हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम पढ़ेंगे Degree Of Comparison. तो देखिए दोस्तों, हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि Positivedegree को Comparative Degree तथा Comparative Degree को Positivedegree में चेंज करने का नियम। तो आप लोग हमारे इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। जैसा कि simple टाइप के वाक्य में क्या होता है, simple टाइप के वाक्यों में जिनका केवल Positivedegree से Comparative Degree और Comparative Degree से Positivedegree बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने सबसे पहले लिखा है कि Positivedegree को Comparative Degree में बदलने के नियम। तो दिया है इसमें PD यानी कि Positivedegree के ऑब्जेक्ट CD यानी Comparative Degree में सब्जेक्ट के स्थान पर रखते हैं। दूसरा है सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब लगाते हैं, यानी कि जैसा सब्जेक्ट उसी के अनुसार हम वर्ब लगाएंगे। हेल्पिंग वर्ब, यहाँ पर क्या होगा, हेल्पिंग वर्ब। आगे दिया है तीसरा रूल है कि अफर्मेटिव को निगेटिव और निगेटिव को अफर्मेटिव में बदल देते हैं। अगर अफर्मेटिव रहेगा तो हम निगेटिव बना देंगे, अगर निगेटिव रहेगा तो अफर्मेटिव बना देंगे। आगे है चौथा एज डॉट डॉट एज, यानी कि एज सो एज रहेगा, इसे हम हटा देते हैं। हम एग्जाम्पल में आपको दिखाएंगे तो आप सभी लोगों को समझ में आ जाएगा। पांचवा रूल है कि Positivedegree यानी कि PD को Comparative Degree में चेंज कर then का प्रयोग करते हैं। यानी कि जब हम Positivedegree को Comparative Degree में बदलते हैं तो then का प्रयोग करते हैं। अगला रूल है Positive के सब्जेक्ट कंपैरेटिव के ऑब्जेक्ट के स्थान पर ज्यों का त्यों रख देते हैं। यानी कि जैसा कि Positive में हो जाएगा सब्जेक्ट प्लस वर्ब, उसके बाद एज, एज यहाँ पर एज का मतलब होता है उतना, उसके बाद Positivedegree क्या होगा यहाँ पर Positivedegree, उसके बाद एज, एज का यहाँ पर मतलब होता है जितना, यहाँ पर उतना और यहाँ पर जितना। यानी कि जो Positivedegree के पहले का एज रहेगा उसका अर्थ होता है उतना, और जो Positivedegree के बाद का एज होता है उसे हम उसका अर्थ होता है जितना। उसके बाद नाउन या प्रोनाउन। तो हमने यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए लिया है, जैसा कि यहाँ पर Positivedegree में है Mohan is as tall as Ram, यानी कि मोहन, यानी कि मोहन इज यानी कि है, एज देखिए यहाँ पर जैसा कि हमने बताया कि Positivedegree के पहले का जो एज होता है उसका मतलब होता है उतना, और टाल मीन्स लंबा, एज मीन्स यहाँ पर देखिए पॉजिटिव डिग्री के बाद का एज है, यानी कि जितना, उसके बाद राम हो जाएगा राम। तो यहाँ पर देखिए हम रूल के हिसाब से समझेंगे कि रूल में क्या क्या कहा है और क्या क्या हमें इसका प्रयोग करना है। तो जैसा कि जब हम पॉजिटिव डिग्री को कंपैरेटिव डिग्री में बदलेंगे तो हमने यहाँ पर लिखा है कि कैसा इसका बनेगा स्ट्रक्चर। तो सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब, उसके बाद नॉट, यानी कि अगर अफर्मेटिव रहेगा तो निगेटिव बनाएंगे, निगेटिव रहेगा तो अफर्मेटिव बनाएंगे। उसके बाद कंपैरेटिव डिग्री, उसके बाद then लगाएंगे प्लस नाउन या प्रोनाउन। तो हम इसी के अनुसार कंपैरेटिव डिग्री में बदलेंगे। तो सबसे पहले जैसा कि हमने रूल में बताया था कि जो पॉजिटिव डिग्री का ऑब्जेक्ट होता है उसे हम कंपैरेटिव डिग्री में सब्जेक्ट के स्थान पर रखते हैं। तो पॉजिटिव डिग्री में हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, राम है। ऑब्जेक्ट क्या है, राम है। तो कंपैरेटिव डिग्री बनाते समय ऑब्जेक्ट को हम सब्जेक्ट के स्थान पर रखेंगे, यानी कि जो राम ऑब्जेक्ट है पॉजिटिव डिग्री में वो कंपैरेटिव डिग्री में सब्जेक्ट हो जाएगा, यानी कि राम यहाँ पर सब्जेक्ट हो जाएगा। उसके बाद इज, यानी कि जैसा कि हमने बताया था कि हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे किसके अनुसार, सब्जेक्ट के अनुसार हम हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे। तो यहाँ पर राम है तो हो जाएगा इज. उसके बाद देखिए ये जो हमारा पॉजिटिव डिग्री में अफर्मेटिव है, तो जब हम कंपैरेटिव डिग्री बनाएंगे तो निगेटिव बनाएंगे, यानी कि यहाँ पर क्या लगा देंगे, नॉट लगा देंगे। उसके बाद हमने लिखा था as dot dot as so dot dot as, इसे हटा दो, यानी कि इन दोनों को हम हटा देंगे और क्या लगाएंगे, पॉजिटिव डिग्री को हम कंपैरेटिव डिग्री में जब बदलेंगे तो टाल का हो जाएगा कंपैरेटिव डिग्री टालर हो जाएगा यहाँ पर टालर। उसके बाद क्या हमने यहाँ पर रूल पढ़ा है कि टालर, उसके बाद हम क्या प्रयोग करते हैं, पीडी को सीडी में चेंज कर then का यूज करते हैं। तो हमने यहाँ पर then का प्रयोग किया है, टालर then. उसके बाद ये क्या है, पीडी यानी कि पॉजिटिव डिग्री का मोहन सब्जेक्ट है। तो जब हम इसे कंपैरेटिव डिग्री बनाएंगे तो ये सब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट के स्थान पर आ जाएगा, यानी कि then Mohan. यानी कि देखिए इसका हो जाएगा Ram is not taller than Mohan, यानी कि राम मोहन से लंबा है। देखिए यहाँ पर हो जाएगा लंबा नहीं है, क्योंकि देखिए पॉजिटिव में हो जाएगा मोहन उतना लंबा है जितना राम, और इसका कंपैरेटिव हो जाएगा राम मोहन से लंबा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, नॉट है। आगे अगला नियम कंपैरेटिव डिग्री को पॉजिटिव डिग्री में बदलने का नियम। अब इसमें हम बदलेंगे, सबसे पहले तो हमने पॉजिटिव को कंपैरेटिव में बदला, अब इसमें हम कंपैरेटिव को पॉजिटिव में बदलेंगे। तो इसमें पहला नियम है कंपैरेटिव डिग्री, यानी कि सीडी के ऑब्जेक्ट को Positivedegree के सब्जेक्ट के स्थान पर रख दो, यानी कि जो Comparative degree का ऑब्जेक्ट होता है उसे हम positivedegree के सब्जेक्ट के स्थान पर रखेंगे। दूसरा, सब्जेक्ट के अनुसार हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे। अगला है अफर्मेटिव को निगेटिव तथा निगेटिव को अफर्मेटिव में बदलेंगे, ये तो हम उसमें भी करते थे। आगे है कि कंपैरेटिव को पॉजिटिव में चेंज करके एज डॉट डॉट एज या सो एज के बीच में रखें, यानी कि इन दोनों के बीच में हमें लिखना है। जब हम कंपैरेटिव को पॉजिटिव में चेंज करेंगे तो इन दोनों के बीच में हमें पॉजिटिव को रखना है। आगे है क्या है कि then को हटा दो। जैसा कि हम पॉजिटिव को जब हम कंपैरेटिव में चेंज कर रहे थे तो then का प्रयोग कर रहे थे, लेकिन अब हम कौन सा बना रहे हैं, कंपैरेटिव को पॉजिटिव में बदल रहे हैं, यानी कि अगर हम पॉजिटिव में बनाएंगे तो then को हटा देंगे। तो आगे है Comparative degree सब्जेक्ट को positivedegree के ऑब्जेक्ट के स्थान पर रखें, यानी कि जो हमारा Comparative degree का सब्जेक्ट रहेगा वो positivedegree के ऑब्जेक्ट के स्थान पर रखा जाएगा। जैसा कि हमने यहाँ पर स्ट्रक्चर बनाया है कि कैसे बनेगा। जो Comparative degree में रहेगा वो इस प्रकार रहेगा, subject plus verb plus not plus comparative degree, उसके बाद then plus noun या प्रोनाउन। अब जब इसको हम positivedegree में चेंज करेंगे तो हो जाएगा subject plus verb plus as plus उसके बाद बीच में क्या रहेगा, positivedegree, उसके बाद एज और प्लस नाउन या प्रोनाउन। तो जैसा कि हमने बताया कि जो पीडी के पहले का एज होता है उसका मतलब क्या होता है, उतना, और जो पीडी के बाद का एज होता है उसका मतलब क्या होता है, जितना। तो इसका जब दिया है हमारा एग्जाम्पल में हमने लिया है यहाँ पर कंपैरेटिव का, Deepak is not taller than Amit, यानी कि दीपक अमित से लंबा नहीं है। तो जब हम इसका positivedegree बनाएंगे तो जैसा कि हमने पढ़ा रूल में कि जो Comparative degree का ऑब्जेक्ट होता है वो positivedegree बनाते समय सब्जेक्ट के स्थान पर रखा जाता है। तो इसमें जो Comparative degree का ऑब्जेक्ट क्या है, अमित है। तो जब हम positivedegree बनाएंगे तो अमित को हम कहाँ पर रखेंगे, सब्जेक्ट के स्थान पर, यानी कि अमित क्या हो जाएगा पॉजिटिव में सब्जेक्ट, उसके बाद इज यानी कि सब्जेक्ट के अनुसार हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे। उसके बाद जब हम इसका पॉजिटिव बनाएंगे तो एज, उसके बाद क्या बनाएंगे, इसका Comparative degree टालर है तो पॉजिटिव में हो जाएगा टाल, उसके बाद एज।
क्या लगाएंगे, एज टाल एज। उसके बाद कंपैरेटिव में जो सब्जेक्ट होता है वो Positive में ऑब्जेक्ट हो जाएगा, यानी कि कंपैरेटिव में सब्जेक्ट क्या है, दीपक है। तो Positive बनाते समय ये कहाँ पर हो जाएगा, ऑब्जेक्ट के स्थान पर हो जाएगा, यानी कि Amit is as tall as Deepak, यानी कि अमित दीपक जितना लंबा है, या हम कह सकते हैं कि अमित उतना लंबा है जितना दीपक। तो देखिए दोस्तों, इसमें हमने इतना जो Comparative Degree से Positivedegree और Positivedegree Comparative Degree में बदलने का नियम था आपको बताया। तो आप लोगों को अगर अच्छे से समझ में आया हो तो कमेंट में ओके का मैसेज ज़रूर कीजिएगा।